दोस्तों, पिछला वीडियो आपने देखा जिसमें हमने वास्तविक संख्याओं पर चर्चा की थी और परिमेय तथा अपरिमेय संख्याओं की परिभाषाएँ सीखी थी। और आज हम सीखेंगे दी गई किन्हीं दो परिमेय संख्याओं के बीच एक या अधिक परिमेय संख्याएँ ज्ञात करना। ऐसे प्रश्न अक्सर प्रतियोगी परीक्षाओं में भी आते हैं और नवी कक्षा के लिए तो ये बहुत ही उपयोगी है और अनिवार्य अंग है नवी कक्षा के छात्रों के लिए। तो आइए हम सीखते हैं। दो प्रचलित तरीके हैं। दोनों परिमेय संख्याओं के योगफल में दो से भाग देकर, यानी दोनों परिमेय संख्या का औसत निकालकर। यहाँ एक बटे दो और एक बटे तीन के बीच परिमेय संख्या ज्ञात की गई है, जिसे आप देख सकते हैं, और उत्तर पाँच बटे बारह आया है। अगर दो से अधिक संख्याएँ निकालनी होती तो अब हम पाँच बटे बारह को एक बटे दो के साथ औसत निकालेंगे, या फिर पाँच बटे बारह का एक बटे तीन के साथ औसत निकालेंगे। इस तरह हम एक से अधिक परिमेय संख्याएँ भी यह प्रक्रिया दोहराते हुए निकाल सकते हैं। अब हम देखते हैं कि दूसरी संख्या क्या है, दूसरी दूसरा तरीका क्या है। दूसरा तरीका यह है कि दी गई दोनों परिमेय संख्याओं के हरों को उनके लघुत्तम समापवर्त्य के अनुसार समहर कर लेते हैं, और यदि ऐसा करने के क्रम में अंशों के बीच में अन्य पूर्णांक प्राप्त हों तो ठीक है, वरना इसके लिए एक अन्य कार्य करते हैं। दोनों संख्याओं के अंश और हरों में एक ही उपयुक्त पूर्णांक से गुना करते हैं, जिससे हमें हर तो समान ही प्राप्त होते हैं, किंतु अंशों के बीच पर्याप्त अंतराल आ जाता है और बीच के परिमेय बीच के पूर्णांकों को हम लिख लेते हैं, उन्हें अंश के रूप में इस्तेमाल करते हैं और हर तो हर है ही। यहाँ दी गई दोनों परिमेय संख्याओं का समहर बना लेते हैं। तो दोनों को समहर बनाने के लिए दोनों हरों का लघुत्तम लेते हैं जो छः है, और इस प्रकार ये दोनों संख्याएँ तीन बटे छः और दो बटे छः के रूप में प्राप्त होती हैं। तीन और दो के बीच में कोई पूर्णांक नहीं है, अतः इनमें एक अन्य पूर्णांक पाँच से गुना करेंगे, जिससे दस बटे तीस और पंद्रह बटे तीस प्राप्त हुए।
यहाँ दस और पंद्रह दो पूर्णांक हैं जिनके बीच ग्यारह, बारह, तेरह और चौदह अन्य पूर्णांक प्राप्त हुए। अब इन्हें सीधे तौर पर ग्यारह बटे तीस, बारह बटे तीस, तेरह बटे तीस इत्यादि के रूप में लिख देते हैं। उम्मीद है कि आपको ये तरीका पसंद आया होगा और समझ में भी आया होगा। धन्यवाद। अपनी राय कमेंट में बॉक्स में लिखें और पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन।